एवरीवन नमस्ते, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज मैं आपको Restaurant style patta gobhi manchurian बनाना सिखाऊंगी 20 से 25 मिनट के अंदर। तो चलिए वीडियो पे बने रहिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। तो लेट्स गेट स्टार्ट। अब मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी ली है और इसे हम बीच से इस तरह से कट कर लेंगे।
तो इस manchurian को बनाने के लिए फ्रेंड्स हमें लगेगा पत्ता गोभी, क्योंकि हम इसे पत्ता गोभी से बना रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने एक यहाँ पे एक किलो का पत्ता गोभी ले लिया, इसे चार टुकड़ों में इस यंत्र से कट कर लिया। कट करने के बाद इसका जो बीच वाला डंठल वाला पोर्शन है इसे हम कट करके निकाल देंगे। और इसे निकालने के बाद ये देखिए बारी बारी से सभी मैंने निकाल लिया है। और इसके बाद हम लेंगे एक कद्दूकस और इसे हम बारीक वाले में कद्दूकस कर लेंगे अच्छे से। ये महीन हो जाता है, इसमें आप चाहो तो महीन कट कर सकते, लेकिन इससे करने से बहुत ही परफेक्टली महीन हो जाता है। तो तो वीडियो पे पूरा कंटिन्यू बने रहिए, मैं आपको बताऊंगी उतना क्रिस्पी जूसी manchurian रेस्टोरेंट वालों का क्यों बनता है, वो भी सीक्रेट मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो के बीच में आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे देखिए, चलिए कद्दूकस हो गया है पत्ता गोभी। अब क्या करना है, अब देखिए सबसे पहले इसका हम पानी निचोड़ेंगे। तो पानी निचोड़ने के लिए हम मैंने यहाँ पे इसमें एक चम्मच नमक ऐड किया है। नमक ऐड करने से क्या होगा ना, इसका पानी बहुत अच्छे से रिलीज़ हो जाएगा। नमक डालते हुए वीडियो शूट नहीं हो पाई है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरी दोनों बेटियाँ मुझे किस तरह से यहाँ पे परेशान कर रही हैं। वीडियो बनाने में बहुत दिक्कत होती है इन दोनों को लेके, इसके दरमियान में ज़्यादा वीडियो अपलोड नहीं कर पाती हूँ। तो ये देखिए पानी जो भी ये निचोड़ रहा है ना, आप इसे फेंके नहीं, आप इसका जब हम सॉस बनाएंगे ना उसमें इस्तेमाल कर लेंगे, तो इसे फेंकने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए इतना सारा पानी यहाँ पे निचुड़ गया। आप चाहो तो इसका सूप भी बना सकते हैं। अब ये जो पत्ता गोभी है यहाँ पे इसके 25 से 30 manchurian परफेक्टली बन के तैयार हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने धनिया, अदरक, काली मिर्च और आ, हरी मिर्च कूट के रख लिया था। अब इसमें मैंने डाला दो चम्मच मैदा, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है और ये बाकी के इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर ऐड कर दिया है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक हमें बहुत ही हिसाब से डालना है क्योंकि हमने पहले भी पत्ता गोभी में नमक ऐड किया था। अब मैंने यहाँ पे चिली पेस्ट डाला है और चिली पेस्ट आपके पास ना हो तो कुटी हुई लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसके बाद हमें इसे गूँथना है आटे की तरह, मतलब इसका डो तैयार कर लेना है। पानी का इस्तेमाल गलती से भी इसके अंदर नहीं करना है फ्रेंड्स। पत्ता गोभी है तो पानी रिलीज़ करती है, तो मुझे थोड़ा कलरफुल चाहिए था तो मैंने इसमें अभी इसमें कलर ऐड किया है फूड वाला। और इसके बाद मैंने यहाँ इसे गूँथना फिर से स्टार्ट कर दिया है। ये देखिए कितना अच्छा डो तैयार हमारा बन के रेडी हो गया है। तो इस तरह से अब हम इसकी बॉल्स बना लेंगे। इस तरह से बिल्कुल ही तैयार हो जाता है। अगर आपका
अगर आपकी सूखे बॉल्स बना के तैयार ना हो तो आप इसमें मैदा थोड़ा ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल इस तरह से मैंने यहाँ पे बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। जब आप फ्राई करें तो एक बैच तैयार कर लें, उसके बाद ये फ्राई हो जाए तो दूसरा बैच तैयार करें। और मीडियम फ्लेम पे हमें सभी बॉल्स फ्राई करना है, हाई फ्लेम पे इसे फ्राई नहीं करना है। और जो रेस्टोरेंट वालों का सीक्रेट होता है ना, वो बॉल्स को मतलब manchurian बॉल्स को दो बार फ्राई करते हैं। मतलब जब इसे दो बार फ्राई करते हैं ना, एकदम क्रिस्पी करारा बन के तैयार हो जाता है। आप मैं बता नहीं सकती, आप जब ऐसे बनाओगे ना बहुत ही स्वाद दुगना हो जाता है। तो एक बार इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे बॉल्स को, और जो ये सारे बॉल्स इकट्ठा हो जाएंगे ना तो फिर से इन्हें हाई फ्लेम पे एकदम धुआंधार आंच में इसे फ्राई करके रेडी कर लेना है। फिर इन्हें स्लरी में हमें डिप करके खाएंगे ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो एक बार इस तरह से फ्राई करना है। ये देखिए इनमें अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है, तो इसका मतलब ये हमारे बॉल्स बन के तैयार हो गए हैं। तो चलिए इस तरह से कलर बिल्कुल ही आना चाहिए फ्रेंड्स। हमारे यहाँ पे manchurian बॉल्स रेडी हो गए हैं। तो इसमें 20 से 25 मिनट के अंदर आपके सारे ये मंचूरियंस बन के तैयार हो जाएंगे ग्रेवी के साथ। वीडियो यहाँ तक आपको पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ आप लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार तो सपोर्ट कर देना फ्रेंड्स। ये देखिए हमारे manchurian बॉल्स यहाँ पे तैयार हो गए हैं। तो अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आप दो बार इसे फ्राई करिए रेस्टोरेंट स्टाइल के जैसे। वो लोग क्या करते हैं ना, एक बार फ्राई करके रख लेते हैं और फिर कोई ऑर्डर देता है ना तो दोबारा से उसे फ्राई करके फिर गर्मा गर्म बना के देते हैं, तो उससे स्वाद एकदम डबल आता है। तो इस तरह से ये देखिए ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम नरम नरम से हमारे ये मंचूरियंस बॉल्स बन के तैयार हो गए। आप इसे इस तरह भी स्टोर करके रख सकते हैं, जब भी कोई मेहमान आए आप बना के दे सकते हैं। अब चलिए हम बनाते हैं इसके लिए सॉस बढ़िया सी। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने कढ़ाई में तेल लिया है और एक चम्मच के तकरीबन मैंने यहाँ पे अदरक क्रश करके डाल दिया है। अदरक बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ही मैंने एक चम्मच यहाँ पे लहसुन कूटा हुआ डाला है। लहसुन अदरक से स्वाद इसका बहुत ही बढ़िया आता है, तो ये इंग्रेडिएंट आपको स्किप नहीं करना है। एक चम्मच मैंने यहाँ पे कुटी हुई हरी मिर्च ऐड किया है। इसके साथ ही इसके साथ जाएगा यहाँ पे शिमला मिर्ची। शिमला मिर्ची को अच्छे से इन्हें भून लेना है। हाई फ्लेम पे ही भूनना है फ्रेंड्स, ताकि इसका क्रंच बना रहे। आँच को आपको धीमा नहीं करना है। और इसे इस तरह से चलाते हुए भून लिया है। एक चम्मच मैंने यहाँ पे सोया सॉस ऐड किया है और एक चम्मच इसके अंदर जाएगा ये चिली पेस्ट। आप शेज़वान सॉस का भी डायरेक्टली इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। हल्का सा इन्हें भुनेंगे। अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर, इससे भी स्वाद बहुत बढ़िया जाता है। तो ये सब आपको स्किप बिल्कुल भी नहीं करना, इसे ज़रूर शामिल करना है। इसके बाद मैंने यहाँ अब जो हमारे सॉस को गाढ़ा बनाएगा वो है यहाँ पे अरारोट का पानी। तो दो चम्मच अरारोट लेके उसमें एक कटोरी पानी ऐड करके मिक्स कर लिया। इसे थोड़ा थोड़ा इसमें डाल देंगे और जो पत्ता गोभी का पानी बचा था ना उसे ऐड कर देंगे। तो ये हमारी सॉस बहुत ही गज़ब की बनती है। थोड़ा सा हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे ताकि कलर बहुत बढ़िया आ जाए रेस्टोरेंट की तरह। और इसे हम पकाएंगे और जब इसमें बढ़िया सी उबाल आ जाएगी तब हम इसमें सारे बॉल इसके अंदर डाल देंगे। अगर आपको सॉस थोड़ी गाढ़ी चाहिए तो पानी कम डालिए, अगर थोड़ी सी ढीली चाहिए तो पानी और बढ़ा सकते हैं। और इसे हम पकने देते हैं। तो यहाँ पे आप इस तरह से बनाओगे ना, आपका बहुत ही बढ़िया बनेगी। मार्केट का लाना आप भूल जाओगे। यहाँ पे सॉस हमारी गाढ़ी हो चुकी है। तो बहुत ही ज़बरदस्त हमारा manchurian बन के रेडी होगा। आप मेरे तरीके से एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये हमारे क्रिस्पी करारे बॉल्स इसके अंदर ऐड हम कर देंगे और एक एक को अच्छे से बॉल्स को इसमें डिप करके नहला देना है। कोटिंग एकदम चारों तरफ अच्छी सी होनी चाहिए manchurian बॉल्स की। तो आप इस तरह से बना के ज़रूर देखिएगा, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। बाहर का अनहेल्दी लाना आप भूल जाओगे। मतलब जो चीज़ हम घर पे बनाते हैं तो वो हेल्दी तो बनेगी क्योंकि घर के सामान से हम बनाते हैं और साफ़ सुथरी अच्छी धुली खासी एक ही तेल में बनाते हैं। और बाहर बाहर जो बनता है बार बार एक ही तेल को तेल में बनाया जाता है बनाया जाता है, वो तेल बहुत ही हानिकारक हो जाता है। तो लीजिए यहाँ पे गर्मा गर्म हमारे manchurian बॉल्स बनके तैयार हो गए हैं। तो इसे फटाफट से सर्व कर देते हैं। एकदम सस्ता सा हमारा manchurian बॉल्स बॉल्स बन के तैयार हो गया है ना। manchurian मज़ेदार लग रहा है ना। पत्ता गोभी से इसे थोड़ा गार्निश कर देती हूँ। एकदम क्रिस्पी करारा जूसी, अंदर से एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट, ऊपर से एकदम क्रंची क्रंची है। बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। रखें अपना ध्यान। Bye bye, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।